पुलिस कर्मी का एक बड़ा अक्षन स्पा सेंटर की यार में चल रहे देव अपार की अड़े का उन्होंने परदाफाश कर दिया है गिर्धर मार्गिसित होटल केजी रेजिनसी में चल रहा था स्पा सेंटर पुलिस टीम ने पांच महिलाओं से ताच आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गिरफ्तार पांच महिलाओं है थाइलेंड निवासी पिछले कई दिरों से एसे भी आदिते पूनिया को इस तरह की शिकायते मिल रही थी ऐसे भी पुलिस कर्मी को बोगस गरहाग बना कर भेजा गया मौके पर और पुलिस कर्मी का इशारा मिलते ही मौके पर दविश्दी गई जब आहाँ सरकिल थाना पुलेस अब आरोपियों से पूछताच कर रही है कई दिनों से सीवी के पास इस तरह की शिकायते मिल रही थी बोगस गरहाग बना कर भेजा और जब वो शिकायते सही पाई गई तो फुलिस कर्मी का इशारा मिलते ही मौके पर दविश्दी गई और फिर इस पूरे देवयपार का परदाफाश कर दिया कया सीनिय स्पेशलर रिपोचर सत्रेंट शर्मा मरसा जुड़ चुके हैं जाधा जानकारी हूं से लेंगे सत्रेंट जरविस्तार से बताईए क्योंकि शिकायते मिल रही थी बोगस गराग भी बना कर बेजा और वो शिकायते शाय सही पाई गई है तभी इस तरीके से दबिश भी दी गई और फिर देवैपार का परदाफाश लेकिन किस तरह से पूरा घटना करें मुज़र बताईए का बड़ी कारवाई है और जो गलत कारवाई हैं होती है गलत उसके अंदर कांकाम होते ही सबी को ज्याने लेकिन अब पूल इतने बड़ाइसें लिया है है को देशी पी मांग अगर आजित्यपुनिया फुल आगे पड़ें आगे बड़ें आगे बड़ें से अपने टीम के मेंबर को आगे बढ़े जाओ पता पड़ाए कि द्यापुल सहर की होटल के अंदर थाइलेंड की यूटिया है जो कि जिसम फरोशिया काम करते हैं उसक से वसूल करती है और साथ-साथ जिवा है वो इसके अंदर शोग में पस्ता ही जा रहा है तो ऐसे में ज्यापुर पुलिस की मुहिम चुरू हो रही है आज चाम से और माना जा रहा है कि आने वाले समय के अंदर इस प्रकार के अन्दिक काम को रोका जाएगा और साथ-साथ से अवे साथ भी हो गए हूं में उमीद करेंगे कि इस तरीके की तस्वीरे राजधानी जैपुर में ना ही नजर आये तो जादा सही है फिलाल शुक्रिया इस जानकारी के लिए